Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि आप जो भी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं वो सही फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं या नहीं। ऐसा तो नहीं है आपका प्रोडक्ट ख़राब हो गया है, ऑक्सीडाइज हो गया है, उसका टेक्सचर ख़राब हो गया है, बैड स्मेल आ रहा है और आप उसको यूज़ कर रहे हैं और उसको यूज़ करने से आपका स्किन ख़राब हो सकता है, स्किन बैरियर ख़राब हो सकता है, आपको acne, acne bumps, bumpy skin, texture skin कुछ भी हो सकता है, उससे आपको रैशेस भी हो सकते हैं। सो गाइज़, ये मैंने ये वीडियो मैंने इसलिए शूट किया क्योंकि जब मैं ये फॉक्सटेल के प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, ऑलरेडी मेरे पास तीन बॉटल है। As you can see guys, सिर्फ फर्स्ट बॉटल अच्छा था, सेकंड बॉटल ऑलरेडी मुझे ऑक्सीडाइज्ड मिला था एंड थर्ड बॉटल जो मुझे मिला था वो शुरू में ठीक था, लेकिन आफ्टर लाइक फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ ये ऑक्सीडाइज होना शुरू हो गया था। एंड इसका प्रोडक्ट मैं यहाँ पे क्लिप डाल दूँगी। जब भी मैं इसका प्रोडक्ट निकालती थी इसके पंप से ऑरेंजिश कलर का प्रोडक्ट आता था। इसका मतलब है कि मेरा विटामिन सी ख़राब हो चुका है, ऑक्सीडाइज हो गया, अब मुझे यूज़ नहीं करना चाहिए। As you can see guys, मैं आपको दिखाती हूँ इसका प्रोडक्ट, अगर आपको अच्छे से दिख रहा होगा। सो ये इसमें ना पहले कुछ ऑयल ऑरेंजिश ऑयली टेक्सचर आता है, फिर इसका ऑयली ऑरेंजिश प्रोडक्ट आता है। सो जब मैंने इसको परचेज़ किया था तो इसका जो कलर था ऑफ वाइट कलर था, I won't say orange colour, but now it is orange colour. इसका मतलब है कि ये विटामिन सी ऑलरेडी ख़राब हो चुका है, ऑक्सीडाइज हो चुका है और मेरा पैसा वेस्ट हो चुका है। कोई भी प्रोडक्ट के साथ हो सकता है, किसी भी ब्रांड के साथ हो सकता है। सो आपको अच्छे से रिसर्च करके प्रोडक्ट को परचेस करना है। आप कोई भी महंगा भी विटामिन सी खरीदेंगे, अगर उसका जो फॉर्मुलेशन है वो स्टेबल नहीं है तो वो इसी तरीके से ऑक्सीडाइज हो जाएगा। गाइज, मैं फॉक्सटेल का three bottles of vitamin C मैंने ऑलरेडी परचेस किया हुआ है, two bottles of this ceramide moisturiser and already two bottles I have purchase this retinol cream. But this retinol cream is good. इससे इसके टेक्सचर में मुझे कोई भी चेंज नहीं दिखा। और इसका जो सेरामाइड मॉइस्चराइज़र है, अगर आप मुझे फॉलो कर रहे होंगे तो ये मेरा one of the favourite moisturisers में से एक है। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी हाइड्रेटिंग है, it just it has fragrance, इसीलिए मैं सेंसिटिव स्किन वालों को सजेस्ट नहीं करती हूँ। अदरवाइज़ इसका जो विटामिन सी सीरम है, प्लीज़ अगर आप यूज़ कर रहे हैं आप उसको आज ही चेक करिए कि उसका जो भी कलर है वो ऑरेंजिश है या उसमें ऑरेंज कलर का, इस तरीके से मैं यहाँ पे स्क्रीन पे फ़ोटो वीडियो जितना क्लोजअप हो सके मैंने लेने का ट्राई किया है।
और मैं वो आप लोगों से शेयर करूंगी कि अगर आपका इस तरीके से प्रोडक्ट आ रहा है सो गाइस प्लीज़ स्टॉप कर दीजिए यूज़ करना, क्योंकि वो आपको बिल्कुल भी बेनिफिट नहीं करेगा। आप सोच रहे होंगे कि मैं ये विटामिन सी अप्लाई कर रही हूँ और मेरे फेस पे कोई चेंज नहीं दिख रहा, आपका फेस और ज़्यादा डल डार्क हो सकता है, आपका फेस डैमेज भी हो सकता है, आपका जो बैरियर है ना, आपने जो प्रोडक्ट्स यूज़ करके उसको अच्छा बनाया ना, वो डैमेज हो सकता है। So guys please stop using vitamin C serum. कोई भी विटामिन C serum अगर उसका कलर चेंज हो गया, आपने जो परचेस किया है उसमें और अभी जो यूज़ कर रहे हैं उसके कलर में अगर चेंज है तो आपको स्टॉप कर देना चाहिए यूज़ करना। अगर आप कोई moisturiser, sleeping mask, serum use कर रहे हैं और उसका जो टेक्सचर है या कलर है जब आपने परचेस किया था उसमें और जब आप यूज़ कर रहे हैं उसमें अगर चेंज है तो I think कुछ भी, कुछ तो इंग्रेडिएंट्स में चेंज हुआ है, कुछ तो फॉर्मुलेशन में चेंज हुआ है, तो आप उसको स्टॉप कर दीजिए यूज़ करना। अगर आपने अपने पैसे से हार्ड अर्न मनी से परचेज़ किया है तो आप उसको हाथों में, पैरों में अप्लाई करके ख़त्म कर सकते हैं, बट फेस पे अप्लाई मत करिए, क्योंकि यूजुअली हाथ और पैर पे उतना ज़्यादा इरिटेशन नहीं होता है। सो गाइज़ ये था मेरा एक हेल्पफुल वीडियो जो आप लोगों को हेल्प करेगा कि अगर कोई भी प्रोडक्ट का टेक्सचर चेंज हो गया है, कलर चेंज हो गया है, तो आपको वो प्रोडक्ट्स यूज़ नहीं करने चाहिए। सो गाइज़ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो मेरे वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा। Till then keep watching, bye bye.